Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Smart. आज मैं आपके लेकर आई हूँ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है nicknames of country, जिसको हम करेंगे explanation के साथ। और ये जो है एक स्टैटिक जीके का पार्ट है, तो हम स्टार्ट करते हैं। पहला है हमारा the land of golden fleece. किसे कहा जाता है? लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया को। तो गोल्डन फ्लीस का मतलब है, फ्लीस का मतलब होता है ऊन, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया में ऊन का बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है, इसी कारण से जो ऑस्ट्रेलिया है उसे कहा जाता है land of golden fleece. Australia की अगर हम बात करें तो इसकी जो कैपिटल है वो है कैनबरा। नेक्स्ट है लैंड ऑफ गोल्डन पैगोडा। तो जो ये पैगोडा होते हैं, ये जो बुद्धिस्ट हैं उनके एक टेंपल होते हैं, तो इसी कारण से जो म्यांमार है वहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट इनका पैगोडा है जिसे बोलते हैं श्वेडागॉन पैगोडा, ठीक है। इसी कारण से जो म्यांमार है उसको कहा जाता है land of golden pagoda. Myanmar की अगर हम बात करें कैपिटल की, तो म्यांमार की कैपिटल है नाइपाई तो। नेक्स्ट है the battle field of Europe और द कॉकपिट ऑफ यूरोप। ये कहा जाता है बेल्जियम को, क्योंकि जो अगर हम बात करें एशियन टाइम्स की, तो एशियन टाइम्स में बहुत ज़्यादा युद्ध वगैरह जो होते थे वो मैक्सिमम कहाँ पर होते थे? बेल्जियम के ही क्षेत्र पर ही होते थे। तो इसी कारण से बेल्जियम को कहा जाता है the battle field of Europe और the cockpit of Europe. Belgium की कैपिटल है ब्रुसेल्स। नेक्स्ट है हमारा play ground of Europe. Play ground of Europe कहा जाता है स्विट्जरलैंड को। स्विट्जरलैंड आपको पता है बहुत ही ज़्यादा सुंदर जगह है स्विट्जरलैंड, और ये अपने जो भी यहाँ की जो सीनरी है, यहाँ की जो ग्रीनरी है और जो स्टनिंग माउंटेन रेंजेस है यहाँ की, तो उसके लिए जाना जाता है। तो इसी कारण से इसको कहा जाता है play ground of Europe. Switzerland की कैपिटल की बात करते हैं तो वो है बर्न, ठीक है। तो play ground of Europe is Switzerland. Next है land of thousand lakes. Land of thousand lakes कहा जाता है फिनलैंड को, ठीक है। यूरोपियन कंट्री है फिनलैंड, जिसको कहा जाता है लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा थाउजेंड्स के करीब यहाँ पे लेक्स या झीलें हैं, इसी कारण से फिनलैंड को कहा जाता है land of thousand lakes. Finland की बात करें, यहाँ की जो कैपिटल है वो है हेलसिंकी। यहाँ की कैपिटल क्या है? हेलसिंकी। नेक्स्ट है the sorrow of China. Sorrow of China कहा जाता है रिवर हवांग हो को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो ये रिवर हवांग हो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा बाढ़ वगैरह आती है चाइना में, इसके कारण, इसी कारण से जो रिवर हवांग हो है उसको सोर ऑफ चाइना कहते हैं, क्योंकि फ्लड वहाँ पे बार बार ही लेकर आती है। और इसको एक और नाम से जानते हैं, वो है येलो रिवर, ठीक है। हवांग हो को जाना जाता है येलो रिवर के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है हमारा विंडी सिटी। विंडी सिटी किसे कहा जाता है? शिकागो, जो है यूएसए में। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो शिकागो की अगर हम बात करें, ये जो एक मिशिगन, वहाँ पे एक नदी है, ठीक है, एक मिशिगन रिवर है यूएसए में, उसके मिशिगन उसी के किनारे स्थित है। इसी कारण से जो समुद्र से जो बहुत ज़्यादा हवाएं वगैरह हैं वो यहाँ पे हमेशा चली रहती हैं, जिस कारण से इसको विंडी सिटी कहा जाता है। अगर हम यूएसए की बात करें, यूएसए की कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, ठीक है, विंडी सिटी शिकागो।
नेक्स्ट है land of golden fibre. Golden fibre आपको पता होगा किसे कहा जाता है, जूट को। तो जूट हमारा गोल्डन फाइबर है। तो जूट जो है बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है, प्रोड्यूस होता है। तो और वहाँ की बांग्लादेश की एक कैश क्रॉप है और वहाँ पे बहुत उत्पादन है इसका। तो इसी कारण से जो लैंड ऑफ गोल्डन फाइबर है वो कहा जाता है बांग्लादेश को। बांग्लादेश जिसकी कैपिटल क्या है, ढाका। ठीक है, Dhaka is the capital. Next है फॉरबिडन सिटी। फॉरबिडन का मतलब होता है कि जहाँ पर जाना मना हो, तो इसी कारण से वो है हमारी लहासा जो है तिब्बत में। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर बहुत ही पवित्र स्थल है, बुद्धिज़्म जो है उनके बुद्धिस्ट के बहुत ज़्यादा यहाँ पर पवित्र मंदिर हैं, जिस कारण से यहाँ पे लोगों का जाना जो होता है वो थोड़ा मना होता है, तो जिस कारण से इसको फॉरबिडन सिटी कहा जाता है। ठीक है, लहासा जो कि एक जो दलाई लामा है उनका भी ये जन्म स्थल है। ठीक है, नेक्स्ट है क्यूबा। क्यूबा की हम बात करते हैं, क्यूबा को कहा जाता है sugar bowl of the world and pearl of Antilles. ठीक है, शुगर बाउल क्यों कहा जाता है इसको? क्योंकि यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा चीनी जो है, शुगर का बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, इसी कारण से क्यूबा को कहा जाता है sugar bowl of the world. और इसको एंटिलस, पियर ऑफ एंटिलस क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो हमारा एक एंटिलस आइलैंड है, जो हमारा नॉर्थ अमेरिका और जो हमारा साउथ अमेरिका है उनके बीच में पियर ऑफ एक एंटिलस आइलैंड है। ठीक है, एंटिलस एक ग्रुप ऑफ आइलैंड है जिसमें ये क्यूबा जिसमें शामिल है, तो उसमें उन्हीं ग्रुप में ये क्यूबा जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर शुगर हमने पढ़ा, जैसे शुगर बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे कॉफ़ी बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है, टोबैको जो है उसका बहुत उत्पादन होता है, इसी कारण से बहुत ज़्यादा प्रीशियस है। उसी कारण से इसे कहा जाता है पियर ऑफ एंटिलस। उन आइलैंड में सबसे ज़्यादा प्रीशियस माना जाता है क्यूबा को। ठीक है, नेक्स्ट है द इम्पीरियल सिटी. तो इम्पीरियल सिटी किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है रोम को। ठीक है, जो कि इटली में है। ठीक है, इटली की कैपिटल है रोम, तो उसको कहा जाता है द इम्पीरियल सिटी. यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो एम्पीरियल बिल्डिंग्स है आपको वो मिल जाएंगी, इसी कारण से कहा जाता है इसको एम्पीरियल सिटी। और रोम को और नाम से भी जाना जाता है द सिटी ऑफ होप्स. ठीक है, the city of seven hills, क्योंकि यहाँ पे सात जो हिल्स हैं, पहाड़ियाँ, सात पहाड़ियाँ हैं वो यहाँ पर है। और इटर्नल सिटी भी इसको कहा जाता है। ठीक है, और सिटी ऑफ पोप्स, यहाँ पे पोप जो है वो बहुत ज़्यादा मिलते हैं, तो सिटी ऑफ पोप भी कहा जाता है। इटर्नल सिटी भी कहा जाता है कि जो कभी ख़त्म ना हो, जिसका कोई अंत नहीं होता, उसको बोलते हैं इटर्नल सिटी। तो इटर्नल, तो इटर्नल सिटी हो गई हमारी रोम। ठीक है, which is capital of Italy. यहाँ पे बहुत सारे आपको जो है, अगर हम बात करें, बहुत सारे यहाँ पर जो बिल्डिंग्स है, मॉन्यूमेंट्स बहुत सारे मिल जाएंगे, इसी कारण से इसको, इसी कारण से इसको कहा जाता है The imperial city. Next है the city of golden gate. Golden gate कहा जाता है सैन फ्रांसिस्को में है, सैन फ्रांसिस्को यूएसए में है ये, और ये बहुत इंपॉर्टेंट जो गेट माना जाता है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे जो फिल्म है उनकी भी शूटिंग होती है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये जो ब्रिज है, इसलिए ये हमारा है सैन फ्रांसिस्को, ठीक है, city of golden gate. Next है हमारा the land of rising sun. एक आता है हमारा लैंड ऑफ राइजिंग सन, बोला जाता है जापान को, क्योंकि जापान में आपको पता है जो सूरज है वो सबसे पहले कहाँ पर आता है, जापान में, ठीक है, तो इसलिए लैंड ऑफ राइजिंग सन कहा जाता है जापान को। And land of midnight sun कहा जाता है नॉर्वे को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि नॉर्वे एक ऐसी जगह पर है, नॉर्वे जो है हमारा जो आर्कटिक हमारा सर्कल है, ठीक है, जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है पूरा वहाँ पर मौजूद है, और हमारा जो अर्थ है वो थोड़ी टिल्टेड है। तो क्या होता है जब समर टाइम आता है तो वहाँ पे जो नॉर्वे में जो गर्मियाँ होती हैं तो उसमें वहाँ पर आ, मतलब कभी अंधेरा होता ही नहीं है वहाँ पे, हमेशा सूरज जो है वहाँ पे प्रेजेंट रहता है। मैक्सिमम मान सकते हो आप जो छिहत्तर दिन तक जो है वहाँ पे सूरज जो है वो प्रेजेंट रहता है, इसी कारण से उसको कहा जाता है लैंड ऑफ मिडनाइट सन। और वहाँ पे रात जो है वो बहुत ही कम मिनट या घंटों की होती है सिर्फ, तो इसी कारण से कहा जाता है land of midnight sun Norway को, ठीक है। नॉर्वे की अगर हम जापान की कैपिटल की बात करें वो है टोक्यो, एंड नॉर्वे की है ओस्लो, ठीक है, ओस्लो ये एक यूरोपियन कंट्री है, ठीक है। नेक्स्ट आता है द ऑस्ट्रेलिया. ऑस्ट्रेलिया को हम कौन कौन से नाम से जानते हैं? ऑस्ट्रेलिया को एक जानते हैं हम island continent and land of kangaroo, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस भी कहा जाता है, जहाँ पे ऊन बहुत ज़्यादा होती है ऑस्ट्रेलिया को। तो आइलैंड कॉन्टिनेंट क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो ऑस्ट्रेलिया ही एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पर जो जिसको हम एक नेशन की तरह भी जानते हैं, पूरा जो ऑस्ट्रेलिया एक कॉन्टिनेंट भी है और पूरा एक नेशन है, ठीक है। तो इसी कारण से इसको आइलैंड कॉन्टिनेंट कहा जाता है और ये पूरी तरफ से चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है लैंड ऑफ कंगारू। यहाँ पे कंगारू जो है वो बहुत ज़्यादा हो पाए जाते हैं, तो इसी कारण से इसको लैंड ऑफ कंगारू भी कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा कनाडा। कनाडा की बात करें तो कनाडा को कहा जाता है लैंड ऑफ लिलीज। यहाँ पे जो लिली फ्लावर है वो बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, तो इसलिए इसको लैंड ऑफ लिलीज कहा जाता है। और लैंड ऑफ मैपल की अगर हम बात करें, <clears throat> Canada के लिए जो मैपल है एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये एक ट्री है, ठीक है, लीफ है जो, <clears throat> क्योंकि ये यहाँ पे दर्शाता है जो इनकी एंटायर पूरी जो कंट्री है कनाडा, उसकी नेशनलिटी और इंडिपेंडेंस से रिलेटेड है इनका जो ये मैपल है। तो इसलिए जो कनाडा का जो फ्लैग है उसमें भी हमको मैपल का जो लीफ है उसकी हमें इमेज मिलती है, तो इनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट माना जाता है। तो लैंड ऑफ मैपल भी कहा जाता है कनाडा को। कनाडा की अगर हम बात करें, यहाँ की कैपिटल है ओटावा।
Next is land of thousand elephants. तो लैंड ऑफ थाउजेंड जहाँ पे बहुत सारे एलिफेंट्स हैं उनको क्या उस वो कहाँ पर है? लाओस, ठीक है, लाओस जो कि एक एशियन कंट्री है और इसको हम इसकी जो कैपिटल है वो है वियतियान है, ठीक है। और जो लैंड ऑफ वाइट एलिफेंट है that is Thailand, capital is Bangkok. याद रखना है आपने एक चीज़ आपको अच्छे से याद रखना है, जो लैंड ऑफ थाउजेंड बहुत सारे जो एलिफेंट है वो तो लाओस में पाए जाते हैं, लेकिन जो वाइट एलिफेंट की बात आ गई आ गई है अगर, तो वाइट एलिफेंट है वो पाया जाता है थाईलैंड में, ठीक है। इसमें आपने बिल्कुल याद रखना है दोनों को। नेक्स्ट हमारा आता है land of thunderbolt. Thunderbolt क्या होता है? बहुत ज़्यादा बिजली कड़कना। तो जो भूटान है उसको कहा जाता है लैंड ऑफ थंडर बोल्ट, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा बिजली वगैरह कड़कती रहती है, जो हिमालय रीजन आता है इसके ऊपर, तो उस कारण से बहुत ज़्यादा बिजली यहाँ पे कड़कती रहती है, उसी कारण से इसको कहा जाता है लैंड ऑफ थंडर बोल्ट। भूटान की कैपिटल है थिम्फू। नेक्स्ट है हर्मिट किंगडम, ठीक है। हर्मिट किंगडम जो है वो है हमारा नॉर्थ कोरिया। क्यों कहा जाता है नॉर्थ कोरिया को? क्योंकि यहाँ पर क्या है, ये सबसे अलग रहता है। आपको पता है हर्मिट का मतलब ही क्या होता है कि जो बिल्कुल अलग, सबसे अलग रहता हो। यहाँ पे अपना ही जो राजा है वो अपना अलग शासन चलाता है, अपने रूल्स रेगुलेशंस है, सबसे ये अलग रहता है, तो इसी कारण से हर्मिट किंगडम कहा जाता है नॉर्थ कोरिया को, ठीक है। किम जोंग यून आपको पता होगा जो यहाँ के राजा हैं। तो नॉर्थ कोरिया की हम बात करते हैं, यहाँ की जो कैपिटल है वो है प्योंगयांग, ठीक है, प्योंगयांग। नेक्स्ट है लैंड ऑफ मॉर्निंग काम। तो लैंड ऑफ मॉर्निंग काम किसे कहा जाता है? साउथ कोरिया, क्योंकि यहाँ की जो मॉर्निंग है बहुत ही सुंदर होती है, तो morning, land of morning काम इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी जो भी व्यू है यहाँ का बहुत ज़्यादा सुंदर है, तो साउथ कोरिया को कहा जाता है। साउथ कोरिया की कैपिटल की बात करें वो है सियोल। नेक्स्ट है होली लैंड। होली मतलब पवित्र जो स्थल है वो कहा जाता है पैलेस्टाइन को, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये पवित्र स्थान माना जाता है पैलेस्टाइन। और इसकी जो अगर हम कैपिटल की बात करें वो है यरूशलेम और जेरूसलम, ठीक है, यहाँ की कैपिटल है। नेक्स्ट है horn of Africa. Horn of Africa कहा जाता है सोमालिया को। सोमालिया जी जो हॉर्न है इसको कहा जाता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका। तो इसमें हमारा जो सोमालिया है ये पूरा प्रेजेंट है, तो इसलिए सोमालिया को कहा जाता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका। और इसकी जो कैपिटल है वो है मेगादिशु, मोगादिशु, ठीक है, याद रखना है horn of Africa is Somalia. Next is island of pearls. Pearls क्या होता है? मोती। तो मोतियों का आइलैंड किसे कहा जाता है? बहरीन को, ठीक है, बहरीन को कहा जाता है मोतियों का आइलैंड। और अगर बहरीन की हम बात करें, बहरीन की कैपिटल है मनामा, याद रखना है आपको, बहरीन की कैपिटल क्या है? मनामा। बहरीन एक आइलैंड है, ठीक है, आइलैंड ऑफ पियर्स। नेक्स्ट है आइलैंड ऑफ क्लॉव्स। क्लॉव्स क्या होते हैं? लौंग, ठीक है। तो जो आइलैंड ऑफ क्लॉव्स है वो किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है जंजीबार को, ठीक है, जंजीबार। और जंजीबार की अगर हम बात करें, अफ्रीकन जो कॉन्टिनेंट है उसमें ही आते हैं एक आइलैंड। तो जंजीबार की अगर हम बात करते हैं, इसकी कैपिटल है जंजीबार सिटी, Zanzibar city. तो आइलैंड ऑफ क्लोव्स, ये कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है, ठीक है। तो that's all, thanks for watching. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मैं अगली वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी जो इंडिया के पार्ट टू में आपके लिए लेकर आऊँगी इंडिया के जो भी स्टेट्स हैं उनके nicknames के बारे में। Thank you.